हेलो सोल फैमिली, हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तों और अपनी जर्नी अच्छे से कर रहे होंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं आजकल और मुझे लगता है कि मैं सबका रिप्लाई दे दूँ, लेकिन फिर मैं जब पर्सनली रिप्लाई दे देती हूँ तो मुझे ऐसा फील होता है कि मैं इस चीज़ को आपको यहाँ पे आके भी एड्रेस करूँ, सो दैट आप में से अगर किसी को भी ये क्यूरोसिटी है तो ये उनको एक क्लैरिटी मिल सके इस बारे में। तो यहाँ पे मैं बात करने जा रही हूँ आज कि ट्विन फ्लेम्स कनेक्शन जो है वो इतना ओल्ड कनेक्शन क्यों कहलाता है, ठीक है। आ, ये क्या रीज़न है कि ये इतना ओल्ड है, इतना मैच्योर रिलेशनशिप है, इतना मैच्योर कनेक्शन है। तो इसी बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों। और उससे पहले एक बात, अगर आप करना चाहते हैं मेरे साथ कोई सेशन बुक तो आप कर सकते हैं, आपको नंबर मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बुक्स बॉक्स में। मैं करती हूँ आपकी twin flame karmic and soulmate readings और साथ ही आपको देती हूँ मेडिटेशंस एंड इनर वर्क भी। तो अगर आपको सिस्टमेटिक इनर वर्क चाहिए या किसी भी टाइप के मेडिटेशंस या हीलिंग चाहिए तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। तो आज का वीडियो जो है वो स्टार्ट करते हैं, जहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं कि जो एक क्वेश्चन आता है कि ट्विन फ्लेम्स कितने लाइफ टाइम साथ में शेयर किए हैं, क्या ट्विन फ्लेम्स पहले भी मिले हैं, क्या ट्विन फ्लेम्स का पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है। तो ट्विन फ्लेम्स का पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है, इस बात का जवाब है यस। ट्विन फ्लेम्स एक अच्छा खासा पास्ट लाइफ कनेक्शन शेयर करते होते हैं और ये एक बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होता है, स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप होता है, ठीक है। आ, ऐसा नहीं है कि हम ये कह सकें कि ये लाइफ टाइम या वो लाइफ टाइम, इनफैक्ट कई कई लाइफ टाइम ट्विन फ्लेम्स ने आपस में शेयर किए होते हैं, एक दूसरे के साथ वो रहे होते हैं। समटाइम्स शादियां भी हुई होती हैं और समटाइम्स किसी ना किसी वजह से वो अलग भी हुए होते हैं। तो हर तरह की पास्ट लाइफ आप मान सकते हो कि ट्विन फ्लेम्स ने शेयर की होती है, बट अल्टीमेट यूनियन उनको किसी भी पास्ट लाइफ में नहीं मिला होता है। लेट्स से कि वो किसी ना किसी वजह से सेपरेट हो जाते हैं अंत में, चाहे वो रीज़न डेथ रहा हो, चाहे वो रीज़न कुछ और रहा हो, सोसाइटी रहा हो, थर्ड पार्टीज रहा हो, कुछ भी रहे रीज़न, लेकिन वो अलग हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि हाँ, वो कई लाइफ टाइम साथ में शेयर करते हैं, परंतु ये भी सच है कि वो उन लाइफ टाइम्स में अपना वर्क पूरा नहीं कर पाते हैं किसी किन्हीं रीजंस की वजह से, और अपने कर्मा बैगेजेस ही होते हैं उनके, जिनकी वजह से दोनों ट्विन फ्लेम्स अलग हो जाते हैं हर बार, हर लाइफ टाइम में, जिस किसी भी लाइफ टाइम में वो मिले होते हैं। ठीक है, तो ये रीज़न होता है कि जब आप इस प्रेजेंट लाइफ टाइम में आते हो, आए हो और यहाँ पर आपको अपना ट्विन फ्लेम मिला है और लेट्स से आपने उसको रिकॉग्नाइज भी कर लिया है, आपने उसको पहचान भी लिया है, तो यही रीज़न होता है कि इस लाइफ टाइम में, इस जर्नी में, ठीक है, बहुत ही अर्ली स्टेजेस पर आपका सेपरेशन आ जाता है, क्योंकि जो पास्ट लाइफ थी वहाँ कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आपके कर्मा बैगेज रहे, कुछ ना कुछ आपकी ऐसी चीज़ें हुई जिनकी वजह से आपका अनहील्ड पार्ट्स रहे, आपके आपके इश्यूज़ रहे, कुछ ब्लॉक्स रहे जिनकी वजह से आप दोनों को हर बार अलग हो जाना पड़ा। तो उन ब्लॉकेजेस को आप रिमूव कर सको, ठीक है, इसीलिए इस लाइफ टाइम में बहुत छोटा सा एक बबल फेज शेयर करने के बाद, जहां आप सिर्फ और सिर्फ अपने पार्टनर को रिकॉग्नाइज कर पाएँ, इसलिए आपको ये बबल फेज दिया जाता है। आप उसको देख पाएँ, पहचान पाएँ और उस इंटेंसिटी को फील कर पाएँ, उस पास्ट लव को फील कर पाएँ, बस उतना ही आपको मौका दिया जाता है। छोटे मोटे से एक बबल फेज के बाद बहुत ही अर्ली स्टेजेस पर आपका सेपरेशन आ जाता है। और ये इसलिए आता है कि ठीक है, ये पर्सन है, आपने पहचान लिया है, आपका पास रिलेशनशिप रहा है, आपके पास लाइफ टाइम्स रहे हैं साथ में, इसीलिए आपको इतनी इंटेंस फीलिंग होगी कि आप अब इस बार इस पर्सन को खोना नहीं चाहोगे और इसी वजह से आप हीलिंग करोगे ताकि इस बार आप हील कर सको और परमानेंटली अपने इस पार्टनर के साथ यूनाइट हो सकें। इसके लिए ही आपको बहुत जल्दी स्टेजेस पर आपको सेपरेशन दे दिया जाता है ताकि आप अलग-अलग हो जाएं। आपने पहचान लिया, ठीक है, अपने अपने रास्ते जाओ, अपने आप को हील करो, अपने आप को ठीक करो और फिर इस बार इस जन्म में जो है परमानेंटली आप अपने पार्टनर के साथ रीयूनाइट हो। पिछली जो पास्ट लाइफ थी ना, वहाँ आप उनको हस्बैंड के रूप में जानते थे, लवर के रूप में जानते थे, समटाइम्स कुछ और रिश्ते में आप उनको जानते थे, दोस्त के रूप में जानते थे, लेकिन आप उसको ट्विन फ्लेम के रूप में रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, क्योंकि आ, आप कहोगे अभी आपको एक ये क्वेश्चन आया ज़रूर होगा कि अगर पास्ट लाइफ में भी हम मिले थे, लाइफ टाइम शेयर किए थे, तो फिर हम वहाँ पे क्यों नहीं रीयूनाइट होने का हमें मौका दिया गया, क्योंकि वहाँ आप उनको जो भी उनके रिश्ते का रूप रहा होगा उस रूप में पहचानते थे, पर ये लाइफ टाइम जो है इसमें आप उनको ट्विन फ्लेम के रूप में पहचान पाए हो, ठीक है, अपनी काउंटर पार्ट के रूप में पहचान पाए हो।
तो आप जो पास्ट लाइफ में जो सेपरेट हुए थे ना, वही पेन आप इस टाइम पर कैरी कर रहे होते हो इस जन्म में। इसीलिए आपका सेपरेशन आपको इतना पेनफुल लगता है, क्योंकि आप अपने ही जो है पास्ट लव से अलग हो जाते हो और ये आपको मतलब मार डाले ऐसा वाला पेन होता है। इस इस, ये इतना इंटेंस पेन इसीलिए होता है कि आप समझ सको और इसको हील करने का प्रयास करो, ठीक है? तो ये और केवल ऐसा ही नहीं है कि जो लाइफ जो आप अभी शेयर कर रहे हो यही या आपकी पास्ट लाइफ ही, दो लाइफ टाइम के बीच का जो टाइम होता है जब आप अपने सोल में होते हो, आप सोल स्वरूप में होते हो, जब आप बॉडी में नहीं होते हो इस फिजिकल बॉडी में, तभी भी आप जो है वहाँ वो टाइम भी आप दोनों ट्विन फ्लेम जो होते हैं वो आपस में शेयर कर रहे होते हैं, वो एक साथ ही होते हैं उस टाइमिंग पर भी। इसलिए कहा जाता है कि जितना जल्दी हो जाएगा इस लाइफ टाइम में, जितना जल्दी आप एक्सेप्टेंस में आके अपना इनर वर्क करके अपने को अच्छे से हील कर लोगे, आपके परमानेंट यूनियन के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये आपको मिला ही परमानेंट यूनियन के लिए है इस बार ये पर्सन, तभी आप उसको अपने ट्विन फ्लेम के रूप में पहचान पाए हो, कोई नॉर्मल प्रेमी या प्रेमिका के रूप में नहीं पहचाने, बल्कि अपनी सोल के पार्ट के रूप में, अपने ट्विन फ्लेम के रूप में उसको पहचान पाए हो आप।